Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में और मैं आज आपके लिए लेकर आया हूं अनदर वीडियो। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो है हमारे पास electromagnetic induction and alternating current. हम अल्टरनेटिंग करंट पढ़ रहे हैं, उससे रिलेटेड हमने कल टॉपिक भी किया था। आज हम उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो बच गए थे वो डिस्कस करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आप देखोगे तो प्रीवियस ईयर पेपर में भी इनसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखिए। और आपके लिए एक नोटिफिकेशन है कि हमने एक और न्यू चैनल बनाया है NCERT CHEMISTRY। वहाँ पे आपको NCERT CHEMISTRY से रिलेटेड हर एक टॉपिक मिलेगा एकदम डिटेल में। तो अगर आपकी केमिस्ट्री वीक है, आप उसे इम्प्रूव करना चाहते हैं तो आप हमारे उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उस और आप अपने फ्रेंड्स को भी इस चैनल को सजेस्ट कीजिए जिनकी केमिस्ट्री वीक है, क्योंकि आपको यहाँ पर केमिस्ट्री से रिलेटेड हर एक टॉपिक एकदम डिटेल में मिलेगा और एकदम सिंपल लैंग्वेज में मिलेगा, यानी लोकल भाषा जिसे आप कह सकते हैं। क्योंकि केमिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो स्कूल्स में काफ़ी टाइम क्या होता है कि हेजिटेशन की वजह से हमें कोई कंसेप्ट अगर क्लियर नहीं हुआ तो हम टीचर से दोबारा नहीं पूछते, और जो टीचर की लैंग्वेज होती है वो प्रोफेशनल होती है। मगर यहाँ पर हम आपको एकदम डेली लाइफ से रिलेटेड उन टॉपिक्स को समझाएंगे, तो आप उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आज आपको उस चैनल के ऊपर शाम को एक वीडियो देखने को भी मिलेगी जो कि फर्स्ट चैप्टर है some basic concept of chemistry. तो जाके उस वीडियो को ज़रूर देखिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी उस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आइए बढ़ते हैं अपने physics के टॉपिक की तरफ। तो हमारा पहला क्वेश्चन है phase difference between voltage and current in an alternating current have a resistor is. हमसे यहाँ पे पूछा गया है कि फेज डिफरेंस कितना होगा between voltage and current in AC. जब हम अल्टरनेटिंग करंट पास करेंगे तो वोल्टेज एंड करंट में कितना फेज डिफरेंस होता है, तो वहाँ पर जो उनका फेज डिफरेंस होता है वो होता है ज़ीरो। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the unit of mutual induction is. तो म्यूचुअल इंडक्टेंस के हमारे पास यूनिट होते हैं हेनरी। कल हम इसे डिस्कस कर चुके थे कि हेनरी आपके पास किस तरह से आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, a solenoid has N turns. हमारे पास एक सोलेनॉइड है और उसके एन टर्न्स हैं। The self inductance L of the solenoid vary with N, और जो उसकी इंडक्टेंस है एल वो वेरी कर रही है विद एन। तो आपको बताना है कि उन दोनों में क्या रिलेशन है। तो आपको ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप देखना इस बार एग्जाम में इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा जाएगा या इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आपके पास जरूर आएगा। वहाँ पर आपको केवल जो भी एल और एन की वैल्यू दी होगी आपको केवल उसका स्क्वायर करना है। तो ये क्वेश्चन आपको इस बार जरूर मिलेगा एग्जाम में देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, in an alternating current circuit having pure inductor current तो हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है leads the voltage by an angle, कि अगर हमारे पास एसी सर्किट है तो उसमें अगर प्योर इंडक्टर इंडक्टर यूज़ किया गया है तो वहाँ पे करंट कितना होगा। तो वहाँ पे जो करंट होता है वो होता है हमारे पास lags behind the voltage by angle of pi by two. तो ऑप्शन नंबर सी जो है इसका हमारे पास राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, inductive resistance XL varies with frequency B. यहाँ पर आपके पास इंडक्टिव रिएक्टेंस और फ्रिक्वेंसी के बीच में रिलेशन बताना है कि वो किस तरह से एक दूसरे के साथ वेरी करती है। इसी टाइप में एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं मैक्सिमम टाइम, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो इनको ध्यान से देखिए, इनको लिख भी सकते हैं आप, क्योंकि ये आप देखोगे तो प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर हैं उनमें इसी टाइप में क्वेश्चन पूछे गए हैं। एकदम सिंपल आंसर है, मगर हमने पढ़े नहीं होते, हमने कुछ ज़्यादा ही थ्योरेटिकल वैल्यूज़ पढ़ी होती है तो ये हमें क्लियर नहीं होते। नेक्स्ट है हमारे पास the current admitted by series L C R circuit correspond to resonating frequency is. हमारे पास एक सर्किट है एडमिटेड बाई ए सीरीज, जिसे L C R series circuit में लगाया गया है, रिस्पॉन्डिंग टू रिसोनेंस फ्रिक्वेंसी। तो हमें बताना है कि उसकी रिसोनेंट फ्रिक्वेंसी कितनी होगी। तो उसकी रेजोनेंट फ्रिक्वेंसी हमारे पास होगी मैक्सिमम। ऑप्शन नंबर ए जो है हमारे पास यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, in L C R series alternating current circuit the current, आपको बताना है कि L.C.R में करंट किस तरह से वेरी करेगा या उसके ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये सारे के सारे ऑप्शन गलत हैं, तो ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, an L C R circuit has impedance Z. हमारे पास L.C.R circuit है, उसकी इम्पीडेंस हमें दी गई है Z ऑफ, तो हमें बताना है कि उसके लिए कौन सा फार्मूला यूज़ किया जाता है। तो हमारे पास फार्मूला होता है R square plus X L minus X C का स्क्वायर होल स्क्वायर। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी हमारे पास बनेगा वो इसका राइट आंसर बनेगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ट्रांसफार्मर वर्क ऑन। कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। तो ट्रांसफार्मर जो है वो किसके ऊपर वर्क करता है? तो वो डीसी के ऊपर ज़रा भी वर्क नहीं करता, उसे अल्टरनेटिंग करंट की ज़रूरत होती है। तो ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, power in an AC circuit is given by. अगर एसी सर्किट की हमें पावर निकालनी हो तो हम कौन सा फार्मूला यूज़ करेंगे? तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे आई आर एम एस यानी root mean square V R M S cos of phi. तो यहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास A core of transformer is laminated so that, जो कोर होती है ट्रांसफार्मर की उसे लेमिनेट किया जाता है। क्यों लेमिनेट किया जाता है? क्योंकि जो एडी करंट है उसकी वजह से एनर्जी लॉस होती है, तो energy loss due to eddy current may be minimised, तो उसे मिनिमाइज करने के लिए ट्रांसफार्मर की कोर को लेमिनेटेड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, transformation ratio of step up transmitter या ट्रांसफार्मर इज, हमें बताना है कि जो ट्रांसफॉर्मेशन रेशो होती है सेटअप ट्रांसफार्मर की वो कितनी होती है। तो दो हमारे पास इसकी जो सेटअप रेशो होती है वो होती है एक से भी ज़्यादा, एक से ज़्यादा होगी तो ग्रेटर देन वन। नेक्स्ट है हमारे पास transformer works on the principle of, जो ट्रांसफार्मर है वो कौन से प्रिंसिपल के ऊपर वर्क करता है। जो दो पिछली बार हमसे पूछा गया था कि म्यूचुअल इंडक्टेंस के बारे में पूछा गया था, यहाँ पर आपके पास पूछा गया है कि transformer work on the principle, तो जो ट्रांसफार्मर है वो वर्क करता है म्यूचुअल इंडक्टेंस के ऊपर। ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर में आया था 2019 में, आपको याद होगा अगर आपने क्वेश्चन पढ़े हैं। नेक्स्ट है हमारे पास अ कैपेसिटर, तो कैपेसिटर हमारे पास क्या होता है? Offer easy path to AC but block DC. तो जो कैपेसिटर होता है उसके लिए हम यूज़ करते हैं X C is equal to one upon C omega is equal to one upon C into, अब ओमेगा की वैल्यू हमारे पास टू पाई वी भी हम इसे लिखते हैं, तो ये हमारे पास आती है इन्फिनिटी। तो यहाँ पे हमारे पास वैल्यू बनती है infinity for D C as V is equal to zero. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है हमारे पास राइट बनेगा। Offer easy path to AC but block DC, क्योंकि इसकी वैल्यू जो है डीसी के लिए वो इन्फिनिटी है और वी की वैल्यू ज़ीरो है, तो ये डीसी में ब्लॉक हो जाएगा मगर एसी में जो है ये काम करेगा। नेक्स्ट हमारे पास phase difference between current and voltage in an AC circuit having capacitor only is, कि फेज डिफरेंस कितना होता है करंट एंड वोल्टेज के बीच में in an AC circuit having capacitor only, जब उसमें केवल कैपेसिटर लगा होता है। पीछे हमने रजिस्टर पढ़ा था, यहाँ पे हमारे पास कैपेसिटर है, तो इसका जब आपके पास कैपेसिटर होगा तो 90 होगा और जब रजिस्टर होगा तो वो ज़ीरो होगा। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। इस चैनल के ऊपर आपको तीन वीडियो देखने को मिलेगी और दूसरे चैनल के ऊपर हम ट्राई करेंगे कि एक से ज़्यादा वीडियो एक दिन में अपलोड की जा सके। तो आज हमने वहाँ पे एक और वीडियो हम अपलोड करेंगे जल्दी ही, तो आप उस चैनल को जाके ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.